नमस्कार असलाम अलेकुम आदाब मैं हूं यूसुप अली आप देख रहे हैं सेफ न्यूज लाइव आईए देखते आज की खास क्वाइब सोने के गहनों की चोरी का अर्दशतक पूरा करने वाली शातिर महिला को मुंबई पुलिस ने किया गिरफतार गहना खरीद के बहाने जॉलिरी शॉप में गुस कर अंजाम दे दीदी चोरी पचास से जादा जॉलिरी शॉप को बना चुकी है शिकार इस तस्वीर में दिखाई देने वाली इस मासूम सी औरत के पीछे एक शातिर चोर छिपी है जी हाँ इस महिला को डीन डोशी पुलिस ने हाल ही में गिर्फतार किया है महिला के पास से अठारा ग्राम सोने के गहने भी बरामद हुए है पुलिस ने महिला को दुकान में लगे सीसी टीवी की मदद से गिर्फतार किया है जांच में पता चला है कि यह महिला मुंबई के अलग-अलग इलाके से कुछ दिनों के अंतराल में एक जोयलरी शोप में चोरी इन्जाम देती थी महिला पर अब तक दरजनों मामले दरज है इस महिला की खासे दिये है कि चोरी की शिकायत कोई न करे इसलिए यह सिर्फ सोने के कंवजन वाले बेबी टॉप्स ही चुरा दी थी महिला नाला सुपाला की रहने वाली है महिला ने चुराय हुआ सोना कहां कहां बेचा इसकी जांच पुलिस कर रही है CCDU में दिखने वाला यह वीडियो चेत्र नवरातरी के पहले जिनका है जब विद्या गंगादर थोरात की दफ्तरी रोड इससे दुरुपाले जोलरस नामक सोने की दुकान में यह महिला बेबी टॉप्स खरिदने गई थी सोनार ने महिला के सामने गेनों के कुछ बॉक्स रखकर दूसरा बॉक्स लेने गया तब इस महिला ने बड़े ही शातिर अंदाज में बॉक्स में रखे दो तोले सोने का बेबी टॉप्स अपने बेग की नीचे खिसका दिया और मौका देखकर चुरा लिया कुछ देर बाद महिला गहना पसंद नहीं आया बोलकर वहां से निकल गई बाद में दुकानदार ने दुकान में लगए केमरे में देखा तो महिला की चुरी सामने आई शिकायत के बाद डिंडोशी पुलिस इस्टेशन के जाच अधिकारी चंदरकांत गार गया और इनकी टीम ने महिला को नारा सुपारा अलाकर से दबोच लिया महिला ने पुलिस को बताए कि रोज एक जोलेरी शॉप में सोना खरीदे के बाहने जाकर सोना चुराने की कोशिश करती है अगर पकड़ी गई तो सोना देकर भाग जाती है अगर नहीं पकड़ी गई तो सोना लेकर फरार हो जाती है कई बार ऐसा भी हुआ जब कम वजन का सोना चौरी होने के नाते दुकान दाने शिकायत तक नहीं की इसलिए महिला बच निकली रुपाली जवलर्स में चौरी के पहले भी महिला ने मलार की दूसरी दुकान में सोना चौरी की थी जहां वब पकड़ी गई थी लेकिन सोनार को सोना वापस देकर महिला बच गई रुपाली जवलर्स माली काशिश की शिकायत के बाद मामला प्रकाश बाया पुलिस अब महिला द्वारा चुराए गए गेनों को कहां बेचा जाता है इसकी जानकरी निकालने में जुटी है लेकिन शातिर महिला पुलिस को असली ज्वेलर्स की दुकान अब तक नहीं बता रही है जहां वह चोरी के गहने बेचती थी जहांच में यह भी पता चला है कि उक्त महिला पर चोरी के दर्जनों मामले दर्जे कहीं ऐसे दुकान मालिगे जिन्होंने महिला के खिलाफ चोरी की शिकायथ ही दर्ज नहीं करवाई है ब्यूरा रिपोर्ट सेफ ने उदला आई हो असिती आपकी दुकान में कुजिन पहले एक महिला ने चोरी किया था हाँ जी क्या पूरा मामला है और क्या चोरी किया यह बेबी टॉप्स के पैकेट जो नोस्पिन भी बोलते हैं स्क्रू वाली पकते हैं तो हेवी से हेवी ओर्नमेंट लेके वह गायब कर देती है बहुत चालागी से वह आपको फूटेज भी दिया है हमने तो जैसे लोग छोटी आइटम जाने पर कंप्लेंड नहीं लिखाते हैं मेरी एक रिक्वेस्ट है एवरी ज्वेलर से कि आप छ सब्सक्राइब कर सकते हैं हम तो नॉमनली बताते हैं तो वह इसाब से कोई भी ओर्नमेंट का है वह आप प्लेंड जरूर कीजिए क्योंकि जो रिकवरी यह पुलीस ऑफिसर कर रहे हैं अपने लिए तो बैस्ट है और यह सोसाइटी को भी एक आवरनेस है यह आप प्लीस क जुकान टार्गेट करती है चोरी करती ही है और मोस्टी नोस्पिन और यह चीजी तो पैकेट पूरा गायब करती है हमारे चैनल सेफ न्यूज लाइव पे अपने व्यापार एयों सेवा से संबंदित विज्यापन है तू मोबाइल नंबर 7385952786 अथवा 7738267786 पर संपर करें